इस वीडियो में आप सीखेंगे कि ट्रैंगुलर प्रिज्म के faces, ages और vertices को कैसे count करेंगे मैं आपको 3D admission से बताने वाला हूँ तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा सबसक्राइब समझ लगते हैं कि ट्रैंगुलर प्रिज्म होता क्या है इस तरह के प्रिज्म में जो top और bottom face है वो ट्रैंगुलर होते हैं यानि यह polygon होते हैं और यह parallel होंगे इसके बाद इनके vertices को connect कर दिया जाता है corresponding vertices से तो सबसे पहला face है यहाँ पर यह rectangular face है जो yellow color में दिखाना है दूसरा face यहाँ पर बंदा है और तीसरा face frontal है यानि total 3 rectangular face है इसमें number of triangular face कितने हैं bottom में एक है और दूसरा top में है in total दो triangular faces हो गया है यदि number of ages हम count करें तो आप देख सकते हैं top में में तीन ages है triangle के तीनों side is को represent करने हैं और bottom में भी तीन ages है triangle के vertices को connect करने के लिए एक एक pillar या line segment है इसको आप age कहेंगे यानि total number of ages जांगे 3 top के 3 bottom के और 3 vertical है यानि 9 हो गया इसके बाद हम vertices को count करने है vertices वहां पर फॉर्म होने जहां पर तीन surface आके meet करने हैं यानि माली जे top front वाला और यह side वाला आके हम मिले है तो एक vertex यहां पर है दोसरा यहां पर प्रीसरा यहां पर चौथा यहां पर है 5 और यहां पर 6 यहां पर यहां पर यानि total number of vertices 3 plus 3 6 हो गया आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जल्बते हैं यादि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं थैंक्स पर वाचिंग